बे ओफ बेंगॉल में हर साल साइक्लोन्स उठते रहते हैं और अक्सर इंडिया के इस्ट कोस्ट पर तबाही लेकर आते हैं अब जो तूफान आया है उसका नाम है जवाद आप जानते हैं कि इंडिया में अरेबियन सी और बे ओफ बेंगॉल से ही ज़्यादा तर दूफान आते हैं इन्हें हम साइक्लोन्स, ट्रोपिकल साइक्लोन्स या उस्ट निकटी बंधिये चक्रवाद कहते हैं ट्रोपिकल साइक्लोन्स की जो उत्पत्ती होती है वो केवल पानी पर होती है यानि जल पर होती है और उस पानी का टेंपरेचर आम तोर पर 27 डिग्रीज से ज्यादा होना चाहिए अगर आप हालिया रिपोर्ट्स पढ़ेंगे तो पाएंगे कि Bay of Bengal और Arabian Sea का टेंपरेचर इस बार सामाने से अधिक रहा है इसलिए Bay of Bengal या Arabian Sea में प्रेशर जोन बन रहा है जो धीरे-धीरे साइक्लोन्स में बदलने लगता है आप ये भी जानते हैं कि दुनिया को दो हमिस्फेर में बाट कर देखा जाता है Northern Hemisphere और Southern Hemisphere Northern Hemisphere में जो तूफान आते हैं वो होते हैं घड़ी की सूई की विप्रीद दिशा में यानि Anti-Clockwise और जो Southern Hemisphere में तूफान बनते हैं वो होते हैं Clockwise अब चुकि इंडिया Northern Hemisphere में आता है तो यहां उचने वाले Tropical Cyclones Anti-Clockwise यानि घड़ी की सूई की विप्रीद दिशा में बनते हैं इस बार जो चक्रवाती तूफान है उसे जवाद नाम दिया गया है जवाद यानि Liberal, उदार वैसे भी आप पढ़ रहे होंगे, देख रहे होंगे कि यह उतना खतरनाक नहीं है जितना इस से पहले के तूफान हुआ करते थे यह नाम Saudi Arabia द्वारा रखा गया है आपको भी लगता होगा कि तूफान भारत के कोस्ट से टक्रा रहा है लेकिन नाम Saudi का दिया हुआ है, ऐसा क्यूं है या कैसे इन Cyclones के नाम रखे जाते हैं तो हम आपको बताते हैं कि यह होता कैसे है देखिए, तूफान का नाम इसलिए रखा जाता है ताकि आपको उसकी study करने में आसानी हो सके इसे ताय करने के लिए पूरी प्तक्रिया होती है, एक सिस्टम होता है साल 2000 में WMO यानि World Meteorological Organization यानि विश्व मौसम विज्ञान संगठन के आठ मेंबर कंट्रीज ने मिलकर आने वाले Cyclones के नाम ताय करने का फैसला किया था ये देश थे बांगलादेश, मियामार, थाइलेंड, इंडिया, श्रिलंका, मौल्डीव्स, ओमान और पाकिस्तान साल 2018 में इनमें पाच और देशों के नाम जुड़े जिनमें इरान, कतर, सौधी अरब, यमन और UAE शामिल है अब ये तेरह देश, तेरह तेरह नामों की एक लिस्ट पना कर Regional Meteorological Centers को भेशते हैं जैसे ही Cyclones आने की situation बनती है तो लिस्ट से alphabetical order यानि अंग्रेजी के alphabet के हिसाब से देखा जाता है कि अब किस देश की बारी है मान लिजिए इंडिया की बारी है तो अब इंडिया द्वारा सुझाए गए नाम पर चक्रवात का नाम रख दिया जाता है ये लिस्ट पहले से तयार होती है इस काम को साल 2004 से Regional Specialized Meteorological Center यानि RSMC द्वारा किया जाता है पूरी दुनिया में ऐसा करने वाले कई सारे मौसम विज्ञान केंद्र हैं जिन में से इंडिया का Indian Meteorological Department यानि भारत का मौसम विज्ञान केंद्र भी है जो New Delhi में है तो Member Countries हुई 13, सभी Member Countries 13 तेरा नाम देते हैं और लिस्ट बनाकर Regional Centers को भीजी जाती है तो उसी के आधार पर IMD ने इस साल 169 नामों की सूची तयार की यानि 13 देश, 13 नाम, 13 इंटू 13, 169 तो 169 नाम की एक सूची तयार की जिन में इसे नाम लिये जाते हैं इस नई लिस्ट में से पहला नाम तूफान निसर्ग को दिया गया था जो अमफन के बाद आया था साल सितंबर में आया गुलाब साइकलोन पाकिस्तान ने दिया था उमीद है आप सदस्य देशों का अंग्रेजी में इल्फाबेटिकल ओडर समझ पा रहे होंगे बांगलादेश का भी सबसे पहले है तो पहला नाम उसका फिर आई यानि इंडिया देन आई यानि इरान फिर पी यानि पाकिस्तान और अब इसी क्रम में आया है साउधी अरब नाम है जवाद मतलब है उदार यानि लिब्रल वैसे इस से पहले 1953 में मायामी नैशनल हरीकेन सेंटर और वर्ल्ड मिटेरिलोजिकल ओगनाजेशन तूफानों और ट्रॉपिकल साइकलोंस के नाम रखते थे यहां खास बात यह है कि इंडियन ओशन में उठने वाले साइकलोंस का नाम रखते समय खासा खयाल रखा जाता है क्योंकि इस एरिया की जो जाती या विविधता है वो बहुत ज्यादा है जो नाम रखे जाएं वो सेक्स, कास्ट, रेशो, संस्कृती, कल्चर इन सब के प् उसमें होने चाहिए उससे ज्यादा नहीं इनी सब के आधार पर आप सुन रहे हैं बार-बार नाम जवाद वैसे आप जानते होंगे लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं कि जो ट्रॉपिकल साइकलोंस होते हैं जैसे कि मैंने पहले बताया उनकी उत्पत्ति यानि उनका उद्भव जल पर होता है पानी पर होता है और लैंड पर आते आते ये नश्ट हो जाते हैं खत्म हो जाते हैं इनकी जो वेलोसिटी होती है वायू का जो वेग होता है बहुत तेज होता है और बहुत जादा बारिश करते हैं और जल्दी ही खत्म भी हो जाते हैं और ये ट् जानकारी की कैसे रखा जाता है किसी साइकलोन, ट्रोपिकल साइकलोन का नाम। आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा। आपको समझ आया या नहीं इसकी जानकारी मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दे। आप जानते हैं कि सिविल्स जेली के यूट्यूब चनल पर अलग अल अगलग प्रोग्राम चल रहे हैं तो उन्हें आप सुबह से शाम तक यहां देख सकते हैं। अगर आप सिविल्स जेली की वन ओन वन मेंटरिंग चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक को क्लिक करके आप ऐसा कर सकते हैं। अगर आपने अब तक ये